बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। Hope all of you are fine. Now we are gonna start our next lecture of general math for class 8 and 9th. Last lecture में हमने 3.3 स्टार्ट की थी, उसके फर्स्ट 3 क्वेश्चन किए थे। The exercise is about shares, dividing shares between the partners. बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन एक्सरसाइज के, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है सब क्वेश्चंस में। अब हम क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है, 3 persons invested an amount of 30 lakh in a business with shares ratio 2 ratio 3 ratio 7. They earn a profit of rupees 6 lakh. If they are interested to wind up their business, what amount every shareholder would get? ठीक है, इसमें क्या कह रहे हैं कि 3 पार्टनर थे, उन्होंने 30 लाख इन्वेस्ट किया बिजनेस में, ठीक है, और उनको प्रॉफिट हुआ 6 लाख। अब वो चाह रहे हैं कि अपना बिजनेस क्लोज करें, तो हर किसी को कितना कितना हिस्सा मिलेगा, जबकि शेयर जो उन्होंने आपस में डिसाइड किए हुए थे वो थे 2, 3 और 7, यानी एक पार्टनर को 2 हिस्से मिलने थे, दूसरे को 3 हिस्से मिल रहे थे और चौथे को, तीसरे को 7 हिस्से मिलने थे। अब इसमें हमारे पास 2 चीज़ें हैं, एक तो जो उन्होंने इन्वेस्ट किया वो वो वापस लेंगे अपना शेयर्स के मुताबिक, और जो उनको प्रॉफिट हुआ वो भी उनमें शेयर्स के मुताबिक डिस्ट्रीब्यूट होगा। तो हम जो उन्होंने इन्वेस्ट किया उसको भी 2 रेशो 3 रेशो 7 के अकॉर्डिंग डिवाइड करेंगे, और जो उनको प्रॉफिट हुआ उसको भी 2 रेशो 3 रेशो 7 के अकॉर्डिंग डिवाइड करेंगे। उसके बाद इसमें से जो इनकी अमाउंट है और जो प्रॉफिट में से अमाउंट है, दोनों को प्लस कर देंगे तो उनके टोटल शेयर्स आ जाएंगे कि पहले बंदे को टोटल कितना मिलेगा इन्वेस्टमेंट में से भी और प्रॉफिट में से भी, दूसरे को कितना मिलेगा और तीसरे को कितना मिलेगा। ठीक है, अब हम इसके बोर्ड पे सोल्यूशन करते हैं ताकि आपके लिए मज़ीद वाज़ेह हो जाए ये क्वेश्चन। ठीक है, read the question very carefully. Now come to the solution. Now we are gonna start our question number 4। ठीक है, सोल्यूशन हम इसकी किस तरह करेंगे। सबसे पहले हम लिखेंगे टोटल इन्वेस्टमेंट। टोटल इन्वेस्टमेंट कितनी है उनकी, 30 लाख। ठीक है, फिर उसके बाद गिवन रेशो क्या थी हमें, यानी उनका जो शेयर है तीनों के, वो क्या हमें गिवन है, 2, 3 एंड 7। सम ऑफ रेशो क्या है, sum of ratio 2 3 7 that is 12। ठीक है, अब जो फर्स्ट पार्टनर की इन्वेस्टमेंट थी वो कितनी थी, वो उसको वापस मिलेगी। आप लिखें इन्वेस्टमेंट ऑफ फर्स्ट पार्टनर कितनी, 2/12 मल्टीप्लाई बाय 30 लाख।
ठीक है, बहुत सिंपल है, आप सिंपल इसकी कटिंग करेंगे, सॉल्व करेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा रुपीज़ फाइव लाख। ठीक है, इसी तरह इन्वेस्टमेंट फाइंड करेंगे सेकंड पार्टनर की, इन्वेस्टमेंट ऑफ सेकंड पार्टनर वो क्या होगी, three by twelve multiply by thirty lakh. वो भी आप कटिंग कर लें यहाँ पर तो आपके पास आंसर आ जाएगा सेवन लाख सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड। ठीक है, इसी तरह investment of third partner, third का कितना शेयर है, सबसे ज़्यादा शेयर है थर्ड का, seven by twelve into thirty lakh. इसकी भी आप कटिंग करेंगे, आपके पास आपका रिक्वायर्ड आंसर आ जाएगा सेवनटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड। ठीक है, तो ये अभी हमने सिर्फ इन्वेस्टमेंट को डिवाइड किया है कि इन्वेस्टमेंट अगर तीनों को वापस दी जाए तो इतनी इतनी तीनों को मिलेगी, बिल्कुल सेम तरीके से। अब हम इन्वेस्टमेंट के बाद प्रॉफिट को देखेंगे कि तीनों को प्रॉफिट कितना मिलेगा और किस तरह मिलेगा। ठीक है, ये हो गई तीनों की इन्वेस्टमेंट कि तीनों को इन्वेस्टमेंट में कितना शेयर मिलेगा। अब हम देखते हैं कि तीनों को प्रॉफिट में कितना शेयर मिलेगा। तो प्रॉफिट हमारे पास क्या था, जिस तरह आपने इन्वेस्टमेंट का किया है बिल्कुल इसी तरह लिखेंगे। प्रॉफिट हमारे पास था सिक्स लाख। ठीक है, अब दोबारा आपको सम ऑफ रेशोज करने की ज़रूरत नहीं है, वो हम स्टार्ट में कर चुके हैं। सिंपल आप लिखेंगे प्रॉफिट ऑफ फर्स्ट पार्टनर। कैसे, फर्स्ट पार्टनर के दो हिस्से थे, ये आप डिवाइड कर लें, टू वन ज़ार सिक्स ज़ार और सिक्स वन। तो पहले पार्टनर को प्रॉफिट में से मिलेगा एक लाख। ठीक है, अब profit of second partner, profit of second partner वो क्या है, three by twelve into six lakh. ये भी आप कैलकुलेटर से सॉल्व कर लें, आपके पास आ जाएगा एक लाख पचास हज़ार। इसी तरह अब प्रॉफिट ऑफ थर्ड पार्टनर वो क्या था, सबसे ज़्यादा थर्ड का है, ये आप कैलकुलेटर से सॉल्व करेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड।
ठीक है, इस तरह हमने इन्वेस्टमेंट को डिवाइड किया तीनों में, इसी तरह हमने प्रॉफिट को डिवाइड किया तीनों में। अब हमने क्या करना है, उन्होंने कहा है कि अब ये वाइंड अप कर रहे हैं बिज़नेस, तो अब क्या होगा कि उनको अपनी इन्वेस्टमेंट भी दोबारा वापस मिलेगी और इस प्रॉफिट में से भी हिस्सा मिलेगा। ठीक है, मैं आपको पहले एक का करके दिखाती हूँ, बाकी दोनों आप लोग खुद करेंगे। ठीक है, तो अमाउंट जो वापस मिलेगी, total amount, amount of first partner, वो क्या होगी, इन्वेस्टमेंट प्लस प्रॉफिट। पहले पार्टनर की इन्वेस्टमेंट आई थी 5 लाख और प्रॉफिट उसका आया था 1 लाख, तो इसका मतलब है उसको मिलेंगे टोटल 6 लाख। इसी तरह आप बाकी दोनों की कर लेंगे। अमाउंट ऑफ सेकंड पार्टनर, इसी तरह इन्वेस्टमेंट प्लस प्रॉफिट। ठीक है, सेकंड की इन्वेस्टमेंट क्या थी, सेकंड की आपके पास इन्वेस्टमेंट थी 7,50,000 और उसको प्रॉफिट मिला था 1,50,000, तो टोटल आपके पास सेकंड की अमाउंट आ जाएगी 9 लाख। ठीक है, इसी तरह आप बिल्कुल थर्ड का भी हिस्सा मालूम कर लेंगे। ठीक है, तो हमने क्या किया है, पहले इन्वेस्टमेंट के शेयर्स मालूम किए, फिर प्रॉफिट के शेयर्स मालूम किए और आखिर में उनको प्लस किया दोनों को। तो पहले पार्टनर की भी अमाउंट आ गई और दूसरे पार्टनर की भी अमाउंट आ गई। ठीक है, it's very easy, not a difficult one. Now we will move to question number 5। The question number 5 is 3 members of a firm divide the profit rupees 67,200 among themselves in the ratio 2 ratio 3 ratio 7. What is the biggest share of the profit? बहुत सिंपल है, इसमें कुछ भी नहीं करना आपने, जस्ट क्वेश्चन नंबर 1 और 3 की तरह है। ठीक है, आपको एक अमाउंट दी गई है, उस अमाउंट को आपने डिवाइड करना है, लेकिन इसमें आपके पास फ़ायदा ये है कि आपको अलग-अलग नहीं करना, ना 2 से ना 3 से। जस्ट उसने कहा है what is the biggest share of the profit, तो आपको नज़र आ रहा है कि सबसे ज़्यादा कौन ले रहा है, 7। 7 वाली अमाउंट सबसे ज़्यादा है, तो आपने सिर्फ 7 वाला हिस्सा मालूम करना है, 2 और 3 वाला नहीं करना। ठीक है, मैं बोर्ड पे यहाँ पर कर देती हूँ ताकि आपके लिए ईजी हो जाए। क्वेश्चन नंबर 5, हमें क्या दिया हुआ है, प्रॉफिट दिया हुआ है इज़ 67,200। ठीक है, ये हमें प्रॉफिट दिया हुआ है। गिवन रेशो क्या है, Given ratio is two ratio three ratio seven. इसका सम क्या होगा? Sum of ratio is two plus three plus seven, that is twelve. अब बिगेस्ट शेयर कौन सा इनमें से, टू, थ्री या सेवन? सेवन सबसे ज़्यादा शेयर है, ठीक है, यानी जिसके, जिसको सात हिस्से मिलने थे, जाहिर सी बात है वो सबसे ज़्यादा है। तो उसने कहा था सिर्फ बिगेस्ट शेयर मालूम करें, तो हम मालूम करेंगे सिर्फ बिगेस्ट शेयर। वो क्या है? Seven by twelve multiply by sixty seven thousand two hundred. अब आप इसको डिवाइड कर, कटिंग कर दें इसकी, इसकी आप कटिंग करेंगे तो ये आपके पास ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव ज़ार, ट्वेल्व सिक्स ज़ार एंड this, तो आपके पास आ जाएगा seven into fifty six hundred, जो कि आंसर होगा thirty nine thousand two hundred rupees. ठीक है, ये बिगेस्ट शेयर है। आप अगर तसल्ली करना चाहते हैं तो टू और थ्री के साथ भी फाइंड कर लें, तो आपको फिर पता चल जाएगा कि टू और थ्री वाले का थर्टी नाइन से कम ही आएगा। ठीक है, लेकिन क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट थी बिगेस्ट शेयर, तो इस वजह से हम सिर्फ बिगेस्ट शेयर कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, now move to question number six. In question number six, a sum of money is divided among three persons A, B and C in the ratio ten ratio seven ratio five. If B gets rupees fourteen more than C, how much will A get and what is the total sum of money? ठीक है, यानी कोई भी एक ख़ास मिकदार थी पैसों की जो कि हमें नहीं बताई गई, ठीक है, वो तीन पर्सन्स में डिवाइड हुई थी, ए, बी और सी में। ठीक है, कोई भी एक अमाउंट थी, जिस तरह हमें बाकी क्वेश्चंस में अमाउंट दी होती थी, अब हमें अमाउंट नहीं पता, वो अमाउंट तीन लोगों में डिवाइड हुई है। ठीक है, किस तरह? टेन, सेवन और फाइव की रेशो से। वो कह रहे हैं कि अगर बी को रुपीज़ फोर्टीन ज़्यादा मिले हैं सी की निस्बत, ठीक है, अब एक स्टैंडर्ड उसने दे दिया हमें, थोड़ा सा कंपैरिजन दे दिया हेल्प के लिए ताकि हम कैलकुलेट कर सकें। वो कह रहे हैं अगर बी को फोर्टीन रुपीज़ ज़्यादा मिले हैं सी से, तो ए को कितने मिले थे, ठीक है, ए को कितने मिले थे और टोटल सम क्या था जो कि तीनों में इस रेशो में डिवाइड हुआ है। ठीक है, अब इस गिवन इन्फॉर्मेशन से ये जो हमें पार्ट्स, अ, उनके शेयर्स दिए हैं वो, और जो एक कंपैरिजन दी है बी का सी के साथ, इस कंपैरिजन की मदद से हम सोल्यूशन करेंगे। ठीक है, बोर्ड पे देखते हैं कि सोल्यूशन किस तरह होगी। क्वेश्चन नंबर है सिक्स। ठीक है, सबसे पहले हम देख लेते हैं हमें गिवन रेशोज क्या दी हुई हैं। Given ratios, given ratio A ratio B ratio C. ठीक है, क्या दी हुई है? ए के टेन हिस्से हैं, बी के सेवन हैं और सी के फाइव हैं। ठीक है, ये इनके हिस्से हैं। अभी हमें मनी अमाउंट नहीं पता, तो हम लेट करेंगे कि let money of each, money of each is ten x, seven x and five x, ठीक है। यानी जो भी हम मल्टीप्लाई का एक, एक ही, एक ही अमाउंट है जो कि तीनों के साथ मल्टीप्लाई हुए तभी ये शेयर्स आते हैं। आपको पता है ना रेशो में सेम नंबर होता है तो डिवीजन होती है, तो हमने तीनों के साथ एक ख़ास अमाउंट मल्टीप्लाई कर दी है, ठीक है। वो तीनों में अमाउंट में कॉमन थी तभी ये रेशो बनी थी, ठीक है। अब हमारे पास गिवन कंडीशन क्या थी? गिवन कंडीशन ये थी कि जो उन्होंने हमें कंपैरिजन दिया था कि बी को चौदह रुपये ज़्यादा मिले हैं, ठीक है, बी को फोर्टीन रुपीज़ ज़्यादा मिले हैं सी से, ठीक है, बी को फोर्टीन रुपीज़ ज़्यादा मिले हैं, तो हम ये लिख सकते हैं कि B's money minus C's money, यानी जो बी की अमाउंट है और जो सी की अमाउंट है अगर उसको माइनस करेंगे तो फोर्टीन आएगा। ऐसा ही है, हमने ये कहा है ना कि बी को सी से ज़्यादा मिले हैं फोर्टीन रुपीज़, तो दोनों की अमाउंट को माइनस किया जाएगा तो रिजल्ट फोर्टीन आएगा क्योंकि उसको ज़्यादा मिले हैं। तो बी की अमाउंट हमने क्या सपोज़ की हुई है यहाँ पर सेवन एक्स, और सी की अमाउंट क्या सपोज़ की हुई है फाइव एक्स। तो ये इक्वेशन बन गई, यहाँ से वेरिएबल फाइंड हो जाएगा, ठीक है। वेरिएबल क्या आ गया सेवन, ठीक है, सेवन एक्स बी की अमाउंट थी और सी की अमाउंट फाइव एक्स थी, ठीक है। तो सेवन माइनस फाइव टू, हमें वेरिएबल फाइंड करना है तो टू को दूसरी तरफ ले जाएंगे, टू यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ आके डिवाइड हो जाएगा। तो हमारे पास जो हमने वेरिएबल सपोज किया था वो था सेवन। तो अब क्वेश्चन में कहा था कि ए का हिस्सा बताएं कि ए के कितने हिस्से थे और ये बताएं कि टोटल अमाउंट क्या थी। तो ए का हिस्सा क्या था, एज मनी क्या है टेन एक्स, तो एक्स की जगह आप सेवन डाल दें तो इसका मतलब है ए का हिस्सा था सेवेंटी रुपीज़, ठीक है। ये ए का हिस्सा फाइंड हो गया। अब हमें फाइंड करनी है टोटल अमाउंट। तो टोटल मनी क्या था, total money ten x, seven x and five x. Ten x मतलब सेवेंटी, सेवन एक्स मतलब forty nine and five x मतलब थर्टी फाइव, ठीक है। X is replace by seven, seven seven are forty nine, five seven are thirty five. अब आप इस अमाउंट को प्लस कर देंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, इस सारी अमाउंट को अगर आप प्लस करें, कैलकुलेटर में प्लस कर लें तो आपके पास आ जाएगा वन फिफ्टी फोर, ठीक है।
ये आपके पास इस क्वेश्चन की सोल्यूशन है। ठीक है, हमें सिर्फ शेयर्स दिए हुए थे, उन शेयर्स की मदद से हमने अमाउंट मालूम कर ली है। यहाँ पर आपकी ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाती है। अब आपने रिव्यू एक्सरसाइज को खुद से देखना है, ये आपका होम टास्क है। रिव्यू एक्सरसाइज में सिमिलर क्वेश्चंस होते हैं, आप उनको ट्राई करेंगे। अगर आप लोगों से नहीं हो पाते या अगर आपके पास बुक नहीं है तो आप उसको नेट पे बुक, आपको इजीली अवेलेबल है, नेट पे आपको इजीली बुक मिल जाएगी, वहाँ से आप बुक फाइंड करके इसकी रिव्यू एक्सरसाइज को ट्राई करेंगे। ठीक है, जो क्वेश्चन आपसे रिव्यू एक्सरसाइज से नहीं अटैम्प्ट होते उनको आप मार्क कर लें, वो फिर जब हम इंशाल्लाह के स्कूल में मिलेंगे तो हम उन क्वेश्चंस को दोबारा से देख लेंगे एक दफ़ा। Now this is the end of chapter 3. Hope you get the topic, hope you get the solutions, और आप अपनी कॉपीज़ पे इनको कंप्लीट कर लेंगे। Now we will meet इंशाल्लाह इन द नेक्स्ट लेक्चर. अल्लाह हाफिज़।